तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे बॉलीवुड और साउथ की अपकमिंग फिल्म्स की लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं फास्ट नाइन फिल्म के अब तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। फास्ट नाइन फिल्म को चाइना, साउथ कोरिया, रशिया, इसके अलावा मिडल ईस्ट और हांगकांग में रिलीज हुए दो हफ्ते से ज़्यादा का समय हो चुका है और फिल्म का इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट में थर्ड वीकेंड चल रहा है। अगर बात करें इस फिल्म के अब तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों आपको बता दें कि फास्ट नाइन फिल्म ने अभी तक चाइनीज मार्केट से टोटल ग्रॉस कलेक्शन किया है एक सौ अट्ठानवे मिलियन डॉलर, जिसे इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो होते हैं चौदह सौ चालीस करोड़ रुपए। इसके अलावा दोस्तों इस फिल्म ने South Korea, Russia, Middle East और हांगकांग इन चार कंट्रीज में अभी तक टोटल ग्रॉस कलेक्शन किया है तिरेपन मिलियन डॉलर, जिसे इंडियन करेंसी में बोल सकते हैं तीन सौ अस्सी करोड़ रुपए। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे फास्ट नाइन फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन अभी तक हुआ है वो हो चुका है दो सौ बावन मिलियन डॉलर, यानी कि अट्ठारह सौ बीस करोड़ रुपए। बता दो दोस्तों फास्ट नाइन फिल्म इसी महीने यानी कि पच्चीस जून को हिंदुस्तान में भी रिलीज होने वाली है, हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ा में। तो आपको फास्ट नाइन का इंतजार है या नहीं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वही दोस्तों अगली अपडेट है अखिल अक्किनेनी के अपकमिंग फिल्म को लेकर। जी हाँ दोस्तों, अभी पिछले दिनों अखिल अक्किनेनी ने अपनी नई फिल्म का अनाउंसमेंट किया था जिसका नाम है एजेंट। इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले हैं सुरेंद्र रेड्डी। तो आपको बता दें दोस्तों एजेंट फिल्म से लेकर अपडेट ये ही है कि अखिल अक्किनेनी की एक्शन ड्रामा फिल्म एजेंट में यहाँ पे विलन के रोल के लिए अप्रोच किया गया है कन्नाड़ा एक्टर उपेंद्र को। जी हाँ दोस्तों, उपेंद्र इससे पहले भी हमें allu arjun की फिल्म में नजर आ चुके हैं जिसका नाम था सन ऑफ सत्यामूर्ति। तो दोस्तों एक बार फिर से उपेंद्र को एक और तेलुगु फिल्म में विलन का रोल ऑफर किया गया है। हालांकि अभी तक उपेंद्र की तरफ से ना तो कंफर्म किया गया है ना तो फिल्म को रिजेक्ट किया गया है, पर अभी की न्यूज़ यही है कि अखिल अक्किनेनी की एजेंट फिल्म में शायद उपेंद्र हमें विलन के रोल में देखने को मिल सकते हैं। और भी कोई अपडेट आएगी तो मैं आपको आगे बता दूंगा। वही दोस्तों अगली न्यूज़ है सुपरस्टार salman khan की फिल्म राधे को लेकर। जी हाँ दोस्तों, इस ईद पे Radhe film O T T platform जी प्लेक्स पर रिलीज हुए थी, जिस फिल्म में हमें salman khan के साथ दिशा पटानी, रणदीप हुड्डा और जैकी श्रॉफ देखने को मिले थे। तो दोस्तों वैसे तो ईद के मौके पर जब भी salman khan की फिल्में रिलीज होती है सिनेमाघरों में बड़ी बड़ी लाइनें लग जाती है, लेकिन इस बार ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर राधे रिलीज हुई, जिसके चलते salman khan के फैंस जो राधे फिल्म को बड़े पर्दे पर एंजॉय करना चाहते थे वो काफ़ी निराश हुए। लेकिन दोस्तों अब आपको बता दें कि जितने भी salman khan के फैंस राधे फिल्म को बड़े पर्दे पर देखना चाहते हैं उनके लिए एक गुड न्यूज़ आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि अब इंडिया में सिनेमाघर फिर से खुल रहे हैं, खास करके मुंबई में, जिसके चलते दोस्तों ये खबर आ रही है कि salman khan की राधे फिल्म सिनेमा घरों में अगले हफ्ते से रिलीज हो सकती है। तो दोस्तों आप राधे फिल्म को ऐसे ही लोगों ने पहले ही टीवी पर और ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर देख लिया है, लेकिन एक बार फिर से राधे फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है तो उम्मीद कर सकते हैं कि राधे फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ठीक ठाक कमाई कर जाएगी। बाकी दोस्तों राधे फिल्म सिनेमाघर में रिलीज हो रही तो आप इस फिल्म को सिनेमाघरों में देखने जाना चाहोगे या नहीं, कमेंट करके जरूर बताएं। वही दोस्तों अगली अपडेट है allu arjun की फिल्म को लेकर। तो दोस्तों पिछले कुछ दिनों से बहुत सारे रूमर्स आ रहे थे कि allu arjun और तमिल डायरेक्टर ए आर मुरुगदास एक साथ एक फिल्म बनाने वाले हैं। ये न्यूज़ आज से लगभग एक साल पहले भी वायरल हुई थी, जहां पे ये बताया जा रहा था कि ए आर मुरुगदास और allu arjun गजनी का सिक्वल बनाएंगे, लेकिन वो खबर पूरी तरह से झूठी थी। लेकिन दोस्तों पिछले दो महीनों से एक खबर ज़्यादा गर्म हुई थी कि allu arjun और ए आर मुरुगदास साथ मिलकर फिल्म बनाएंगे। तो दोस्तों आपको बता दें कि जो allu arjun और ए आर मुरुगदास फिल्म बनाने वाले थे वो फिल्म allu arjun ने रिजेक्ट कर दी है। जी हाँ दोस्तों, कंफर्म न्यूज़ आई है कि ए आर मुरुगदास ने allu arjun को एक फिल्म ऑफर की थी, लेकिन allu arjun ने उस फिल्म को रिजेक्ट कर दिया। तो आप दोस्तों आपको ये बता दूं कि जो फिल्म allu arjun ने रिजेक्ट की है उस फिल्म में नजर आएंगे राम पोथिनेनी। जी हाँ दोस्तों, दो दिन पहले ही मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि राम पोथिनेनी की जो बीसवें नंबर की फिल्म है उसे डायरेक्ट करने वाले हैं ए आर मुरुगदास। तो दोस्तों आपको बता दें कि राम पोथिनेनी की जो ट्वेंटी नंबर की फिल्म है वो वही फिल्म है जो सबसे पहले allu arjun को ऑफर हुई थी, लेकिन allu arjun को फिल्म की स्टोरी भी पसंद थी पर allu arjun के पास डेट्स नहीं थी, क्योंकि इस वक्त allu arjun pushpa, उसके बाद pushpa टू, फिर जाकर उनके पास एक बॉलीवुड की बड़ी फिल्म है, साथ ही साथ आइकॉन भी है, जिसके चलते allu arjun ने ए आर मुरुगदास की फिल्म को रिजेक्ट कर दिया और ए आर मुरुगदास ने अपने अगली फिल्म में कास्ट कर लिया राम पोथिनेनी को। वही दोस्तों अगली अपडेट है रेबल स्टार prabhas की फिल्म Salaar और Adipurush को लेकर। तो दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं कि Salaar और Adipurush दोनों ही फिल्मों का शूट बहुत सारा हो चुका है और इन दोनों ही फिल्मों की शूटिंग अभी और करनी बाकी है। लेकिन दोस्तों पिछले दिनों लॉकडाउन लगा था मुंबई में और इंडिया में बहुत सारी जगह, जिसके चलते ना तो Adipurush फिल्म की शूटिंग हो पा रही थी ना ही Salaar की। ऐसे में दोस्तों जितने भी prabhas के फैंस मुझसे ये अपडेट मांग रहे थे कि Salaar और Adipurush फिल्म की शूटिंग कब स्टार्ट होगी, तो उनके लिए एक बहुत बढ़िया खबर आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि इनसाइड न्यूज़ के अनुसार Salaar और Adipurush फिल्म दोनों ही फिल्मों के जो सेट्स है वो हैदराबाद में रामोजी फिल्म सिटी में लग चुके हैं। और दोस्तों यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि Salaar फिल्म का सेट और Adipurush फिल्म का सेट दोनों पास पास लगाए हैं। यहाँ पे Salaar और Adipurush फिल्म के मेकर्स ने यह सोचा कि जब फिल्मों की शूटिंग इतनी डिले हो चुकी है और अब जब prabhas दोनों ही फिल्मों की शूटिंग करना चाहते हैं तो अगर Salaar और Adipurush फिल्म का सेट एक पास ही लग जाएगा तो prabhas को बहुत आसानी हो जाएगी, क्योंकि जब उन्हें Salaar की शूट करना होगी वो तब Salaar के सेट पे चले जाएंगे और जब उन्हें Adipurush फिल्म की शूटिंग करना होगी तो वो Adipurush के सेट पर चले जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे Salaar और Adipurush दोनों ही फिल्मों के सेट तैयार है। अब उम्मीद की जा रही कि शायद अगले हफ्ते या दो हफ्ते बाद Salaar और Adipurush की शूटिंग रामोजी फिल्म सिटी में चालू हो सकती है। वही दोस्तों अगली अपडेट है prabhas की फिल्म radheshyam को लेकर। जी हाँ दोस्तों, radheshyam फिल्म जिसकी शूटिंग लगभग पूरी कंप्लीट हो चुकी है और फिल्म रिलीज के लिए तैयार है, लेकिन जैसे ही सिनेमाघर खुलेंगे उसके बाद हमें radheshyam फिल्म सिनेमाघरों में देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग मुझसे कमेंट में पूछ रहे थे कि radheshyam फिल्म के म्यूजिक एल्बम के बारे में बताइए, यानी कि फिल्म के गानों के बारे में कुछ जानकारी दीजिए। तो दोस्तों radheshyam फिल्म के म्यूजिक को लेकर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो मुझे नहीं मिली है, यानी कि फिल्म में कितने गाने होंगे और किस टाइप के गाने होंगे ये तो नहीं पता, लेकिन एक बड़ी खबर मेरे हाथ लग चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि radheshyam फिल्म में जुबिन नौटियाल और श्रेया घोषाल का एक गाना होने वाला है और ये न्यूज़ हंड्रेड परसेंट कन्फर्म मुझे पता चली है। तो दोस्तों वैसे तो अभी तक prabhas के लिए जुबिन नौटियाल और श्रेया घोषाल ने कोई गाना नहीं दिया, लेकिन radheshyam में ऐसा पहली बार होगा जब जुबिन नौटियाल और श्रेया घोषाल prabhas के लिए गाना देंगे। उम्मीद की जा रही है दोस्तों कि ये गाना एक रोमांटिक सॉन्ग होने वाला है। तो दोस्तों यही थी आज की कुछ खास अपडेट। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।